scale डिटेक्ट करने के लिए, scale फाइंड करने के लिए मैंने बहुत सारे ट्रिक्स को बता दिया था आप लोगों को। हाँ, लगभग दो तीन ट्रिक्स को मैंने आप लोगों को बता दिया, बट फिर भी आप लोगों के मन में ऐसा एक जिज्ञासा था कि और इससे भी सरल तरीका बताइए scale को डिटेक्ट करने का। तो दोस्तों आज मैं वही चैप्टर आप लोगों के लिए लेकर आया हूं जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि scale को मतलब एकदम स्मूथली, मतलब एकदम इजीली कैसे डिटेक्ट करते हैं, वो भी केवल दो या तीन सेकंड्स के अंदर। अगर आप एक बिगिनर हैं तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़रूरी है, तो आप प्लीज़ वीडियो को स्किप मत करिए। ठीक है दोस्तों, तो आइए हम जल्दी इसकी स्क्रीन पर आ जाते हैं। तो दोस्तों देखिए कि हम स्क्रीन पर आ गए हैं। ठीक है, हमारे सामने एफएल स्टूडियो खुलकर आ गया है। तो यहाँ दोस्तों देखिए मैंने कि ये दो सॉन्ग ले रखे हैं, एक पानी पानी बादशाह का, एक सुना है मेरे दिल पे तेरे। ठीक है, तो आज मैं इन्हीं दोनों सॉन्ग का scale डिटेक्ट करके आपको बताऊंगा। सबसे पहले देखिए मैंने ये सॉन्ग ले लिया, सॉन्ग को मैंने अपने मिक्सर में डाल दी, ये भी ये भी दोनों को मैंने डाल दिया। तो पहले मैं एक सॉन्ग को सोलो कर देता हूँ, अपना मैं मिक्सर खोल देता हूँ। और जिस सॉफ्टवेयर के ऊपर मैं आज आपको बता रहा हूँ उस प्लगइन का नाम है दोस्तों ऑटो की। आप देख सकते हैं कि यहाँ आपकी स्क्रीन पर ऑटो की आ गया है। हम सबसे पहले अपने सॉन्ग को प्ले करेंगे। ठीक है, मान लीजिए ये हमने छः नंबर के मिक्सर चैनल में अपना सॉन्ग डाल दिया। उसके बाद यहाँ पे मैंने ये इफेक्ट्स लगा दिया ऑटो की, जो कि ऑटो ट्यून, जो कि बहुत ही मशहूर पिच करेक्शंस का प्लगइन है दोस्तों। उसी कंपनी ने ये ऑटो की नाम से एक इफेक्ट्स प्लगइन्स बनाया है, जिससे बहुत ही इजीली, बहुत ही आसानी के साथ हम किसी भी scale को फाइंड आउट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आइए हम देखते हैं कि क्या प्रोसीजर होता है इसका। तो दोस्तों देखिए ये हमने डाल दिया मिक्सर में छः नंबर में सॉन्ग। ठीक है, अब ये इफेक्ट्स को भी मैंने छः नंबर के मिक्सर चैनल में मैंने लगा दिया। अब यहाँ से हम क्या करेंगे कि ये सॉन्ग को हम प्ले कर देंगे। तो उसके लिए मैं हेडफोन लगा लेता हूँ। अब अभी देखिए कि हम इस सॉन्ग को प्ले कर रहे हैं। अब सॉन्ग को प्ले करने से पहले आपको यहाँ पे एक बार क्लिक कर देना है। ठीक है, जैसे ही आप क्लिक करेंगे वैसे ही आप सॉन्ग को प्ले कर दीजिए। ठीक है, ये लिसनिंग लिसनिंग लिख कर आ गया, अब हमने प्ले कर दिया।
नजर थी पैनी हुई बेचैनी।
ठीक है दोस्तों, अब आप देख सकते हैं कि यहाँ ए माइनर लिखकर आ गया है, यानी कि जो हमारा ये सॉन्ग है वो ए माइनर की scale पर है। तो आप इसको किस प्रकार से जानेंगे कि ये हमारा ए माइनर ही है, कि मतलब ए माइनर का scale सही जा रहा है। तो उसके लिए हम यहाँ क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पे हम उसके लिए करेंगे कि हमको एक एफ एल कीज ले लेना है और ए माइनर का scale हमें प्ले करना है। ठीक है, तो ये हमारा होगा C D E F G A. ठीक है, ये हमारा scale हो गया ए माइनर। ठीक है, ये जो हम प्ले कर रहे हैं कीज, ये जो कॉर्ड्स प्ले हो रहा है ये ए माइनर पे चल रहा है, तो हम हमिंग करेंगे यानी कि गुनगुनाएंगे, ठीक है। अब हम इसके साथ अपने सॉन्ग को प्ले करके देखते हैं कि ये सही जा रहा है कि नहीं जा रहा है। तो सबसे पहले हम थोड़े से वॉल्यूम को डाउन कर देते हैं।
उसने मुझे छुआ भी नहीं।
करेक्ट दोस्तों, ठीक है, यानी कि हमारा जो कॉर्ड्स है, जो हम ए माइनर जो हमको यहाँ पे ऑटो की पे दिखाया है वो ए माइनर पे ही जा रहा है, ठीक है। यानी कि इसने जो बताया है कि इस सॉन्ग का जो scale है ए माइनर है वो बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। अब हम आ जाइए दूसरे सॉन्ग के ऊपर भी बात कर लेते हैं। एक सॉन्ग और है हमारे पास, सुना है मेरे दिल पे तेरे, इसका भी हम डेमोन्स्ट्रेट कर देते हैं। तो इसको भी करने के लिए सबसे पहले हम यहाँ से इसको यहाँ कर देते हैं और इसके बाद यहाँ से इसको रिफ्रेश कर देंगे, यानी कि ए माइनर पर क्लिक करके हम यहाँ से इसको रिफ्रेश कर देंगे, ठीक है। अब हम यहाँ से प्ले कर देंगे। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ई माइनर लिख कर आ गया है, यानी कि इस सॉन्ग का जो scale है वो ई माइनर है, ठीक है। अब इसको भी हम डिटेक्ट करेंगे, कैसे करेंगे, उसी तरीके से सी डी ई, ये है दोस्तों, ना रा ना ना रा ना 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 रा। ठीक है। तो दोस्तों इसका मतलब ये है कि इस सॉन्ग का भी जो scale हमारे इस ऑटो की प्लगइन्स ने बताया वो भी बिल्कुल करेक्ट scale बताया है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा है और इसी तरीके से आप अपने जितने भी सॉन्ग हैं सभी के scale को केवल इस ऑटो की प्लगइन्स की मदद से चुटकियों में जान सकते हैं कि हमारे सॉन्ग का scale क्या है। जल्दी से फिर से चैनल पे आ जाइए, चैनल पे चैनल पे फिर से एक्टिव हो जाइए मेरे, क्योंकि अब आपको डेली टू डेली नए नए धमाके खजाने म्यूजिक से रिलेटेड सब कुछ मिलेगा। तो दोस्तों ये तो था ऑटो की के बारे में, जो कि मैंने अभी तक YouTube पर ऐसा कोई वीडियो नहीं देखा जिन्होंने ऑटो की के बारे में आप लोगों को इस तरीके से बताया होगा। तो दोस्तों बिल्कुल एकदम सही तरीका है scale को डिटेक्ट करने का। जो अगर एक बिगनर लेवल पे काम कर रहे हैं, जिनको scale का नॉलेज नहीं है, वो इस ऑटो की की मदद से किसी भी गाने का scale केवल चुटकियों में पा सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए, क्योंकि आप लोगों का भाई आप लोगों आप लोगों के लिए फिर से एक्टिव हो चुका है। और फिर से आपसे मिलते हैं अगले किसी नए धमाकेदार वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।